Guys pacemaker एक ऐसा इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड मेडिकल डिवाइस होता है जिसमें गाइस जो एक सर्जन है वो इसको इम्प्लांट करता है ताकि यहाँ पे arrhythmia या फिर इरेगुलर हार्ट बीट्स को कंट्रोल या फिर मैनेज किया जा सके। तो यहाँ पे गाइस इससे पहले हम artificial pacemaker या फिर सिंपली pacemaker के बारे में बात करें, क्यों ना हम हमारे हार्ट का जो नेचुरल pacemaker होता है, जिसको गाइस कहा जाता है SA node या फिर साइनो एट्रियल नोड, उसके बारे में बात करें ताकि आप pacemaker को और भी अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएं। तो यहाँ पे गाइस जैसा कि आप जानते होंगे कि सभी एनिमल्स में जो कॉन्ट्रैक्शन ऑफ हार्ट मसल या फिर जो कार्डियक मसल होता है वो गाइस इनिशिएट होता है बाय इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस, जिसको गाइस एक्शन पोटेंशियल कहा जाता है। तो यहाँ पे गाइस जो रेट होता है इन इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस के फायर होने का, ये कंट्रोल करता है हमारे कार्डियक कॉन्ट्रैक्शन को और इसी को हार्ट रेट भी कहा जाता है। तो यहाँ पे गाइस जो सेल्स जो कि क्रिएट करते हैं इन रिदमिक इंपल्सेस को, वो ब्लड पंपिंग का जो पेस या फिर जो स्पीड है उसको भी सेट करते हैं, इसलिए गाइस इनको pacemaker सेल्स कहा जाता है। और ये pacemaker के सेल्स डायरेक्टली कंट्रोल करते हैं हमारे हार्ट रेट को। तो गाइस ये जो pacemaker के सेल्स हैं ये बनाते हैं हमारे cardiac pacemaker को, जो कि गाइस हमारे हार्ट का नेचुरल pacemaker होता है और इसको कहा जाता है साइनो एट्रियल नोड या फिर सिंपली SA node. तो यहाँ पे गाइस जब ये जो SA node के सेल्स हैं, अगर मान लीजिए ये डैमेज हो जाते हैं, तो गाइस हमारे हार्ट का जो इलेक्ट्रिकल कंडक्शन सिस्टम होता है उसमें प्रॉब्लम्स आना स्टार्ट हो जाती हैं। तो गाइस ये लीड करता है कार्डियक arrhythmias को, जिसमें गाइस ये कॉज कर सकता है हार्ट के ब्लॉकेज को। और गाइस जो हमारे हार्ट बीट का जो एक नेचुरल रिदम होता है वो एकदम लॉस हो जाता है, जिसकी वजह से हार्ट में प्रॉब्लम्स आना स्टार्ट हो जाती हैं। तो यहाँ पे गाइस इस कार्डियक arrhythmia की डेंजरस कंडीशन को ठीक करने के लिए ह्यूमंस में हम artificial pacemaker या फिर सिंपली pacemaker को इम्प्लांट करते हैं, जो कि गाइस बेसिकली एक इलेक्ट्रिकली चार्ज डिवाइस होता है, जिसको तब यूज किया जाता है जब गाइस जो हमारे बॉडी का इंट्रिंसिक इलेक्ट्रिकल कंडक्शन सिस्टम है वो डैमेज हो जाए और यहाँ पे हम इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस को सिंथेटिकली या फिर आर्टिफिशियली प्रोड्यूस करा पाए ताकि यहाँ पे कार्डियक रिदम को कंट्रोल रखा जा सके। अब गाइस अगर हम आर्टिफिशियल cardiac pacemaker या फिर सिंपली pacemaker के बारे में बात करें तो यहाँ पे मैंने जैसा आपको बताया है कि pacemaker बेसिकली एक इलेक्ट्रिकली चार्ज मेडिकल डिवाइस है, जिसको सर्जन तब इम्प्लांट करता है जब गाइस यहाँ पे कार्डियक arrhythmia या फिर इरेगुलर हार्ट बीट्स को कंट्रोल करना होता है, राइट। तो यहाँ पे गाइस जो मॉडर्न पेसमेकर्स यूज किए जाते हैं उनके पास बेसिकली टू पार्ट्स होते हैं। एक को कहा जाता है पल्स जनरेटर, जिसके पास गाइस बैटरीज और इलेक्ट्रिकल सिस्टम होता है जो कि हमारे हार्ट रेट को कंट्रोल करता है। दूसरा पार्ट होता है गाइस वन और मोर लीड्स या फिर वायर्स का, जो कि इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को सेंड करता है हार्ट में, जिसमें गाइस ये बहुत ही स्मॉल वायर्स होती हैं जो कि रन करती हैं from pulse generator to the heart. तो गाइस हम पेसमेकर्स को generally two types of arrhythmia के ट्रीटमेंट में यूज करते हैं। तो यहाँ पे गाइस सबसे पहले तो आता है tachycardia जिसमें जो heartbeat है वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट होती है इन वन मिनट अगर हम कंपेयर करें नॉर्मल पैरामीटर से। और दूसरा होता है Bradycardia, जिसमें जो heartbeat है वो काफ़ी स्लो होती है पर मिनट के अकॉर्डिंग अगर हम कंपेयर करते हैं नॉर्मल पैरामीटर से। तो गाइस यहाँ पे मेन क्वेश्चन आता है कि हमें pacemaker की ज़रूरत ही क्या है। तो यहाँ पे बेसिक आंसर तो आप जानते ही हैं, वो है कि यहाँ पे हमें arrhythmia को कंट्रोल करना है। लेकिन गाइस इसी के साथ ही ये और भी ज्यादा वर्स कंडीशंस को कंट्रोल करने में हेल्प करता है जो कि कॉज हो सकती हैं arrhythmia की वजह से। Because guys अगर हमारा जो heart है वो बहुत ही ज्यादा ब्लड को पंप कर रहा है क्विक मैनर में या फिर स्लो मैनर में भी, तो जो हमारी बॉडी है उसको एनफ ब्लड एंड ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है, जो कि गाइस कॉज करता है fatigueness, fainting, shortness of breath, damage to vital organs और यहाँ तक कि डेथ का भी खतरा रहता है। तो यहाँ पे pacemaker को इम्प्लांट करने के बाद हम इन सारी डेंजरस कंडीशन से बच सकते हैं, because ये गाइस हमारे heart के इलेक्ट्रिकल कंडक्शन सिस्टम को कंट्रोल करेगा। Because यहाँ पे pacemaker हर एक heartbeat के साथ जो इलेक्ट्रिकल इंपल्स ट्रेवल कर रही है from top of the heart to the bottom, वो सिग्नल करेगा हमारे कार्डियक मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए। और इसी के साथ ही गाइस जो pacemaker है वो एक ट्रैक रिकॉर्ड भी रखता है हमारे heartbeat का, ताकि गाइस डॉक्टर्स उस पर्टिकुलर पेशेंट के arrhythmia को अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाए। तो यहाँ पे गाइस जो pacemaker के इम्प्लांटेशन की जो सर्जरी है, अगर हम इससे पहले की प्रिपरेशंस के बारे में बात करें कि उस पर्टिकुलर पेशेंट्स में हमें क्या-क्या चीज़ें देखनी पड़ेंगी, तो यहाँ पे गाइस pacemaker को रिसीव करने से पहले हमें उस पेशेंट पे सेवरल टेस्ट को परफॉर्म करना पड़ता है, ताकि यहाँ पे अच्छे से इंश्योर किया जा सके कि उस पर्टिकुलर पेशेंट के लिए जो pacemaker है वो एक राइट चॉइस होगी। तो यहाँ पे गाइस इसके लिए हमारे पास वेरियस टेस्ट अवेलेबल हैं, जैसे कि इकोकार्डियोग्राम हो गया, जिसमें गाइस साउंड वेव्स को यूज किया जाता है ताकि यहाँ पे हार्ट मसल के साइज और थिकनेस को प्रॉपरली डिटरमाइन किया जा सके। इसी के साथ ही गाइस ईसीजी या फिर इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम को भी परफॉर्म किया जाता है ताकि यहाँ पे heart की जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स हैं उनको यहाँ पे प्रॉपरली मेजर किया जा सके, जिसमें हमें P Q R S graph मिलता है जो कि हमें heartbeat की प्रॉपर रिदम के बारे में बताता है और हमें ये भी हेल्प करता है डायग्नोज करने में कि उसको किस टाइप का arrhythmia है, प्लस वो कितना ज़्यादा सीवियर है। और इसी के साथ ही यहाँ पे गाइस होल्टर मॉनिटरिंग, जिसमें एक डिवाइस को यूज़ किया जाता है जिसको पहनाया जाता है पेशेंट को, ताकि यहाँ पे हार्ट रिदम को प्रॉपरली मेजर किया जा सके फॉर 24 आवर्स। प्लस हम स्ट्रेस टेस्ट मॉनिटर्स को भी यूज करते हैं ताकि यहाँ पे ये चेक किया जा सके कि अंडर विगरस एक्टिविटी या फिर जो सिंपली एक्सरसाइज होती है उसमें हमारा हार्ट रेट कैसे अफेक्टेड होता है। अब गाइस अगर हम pacemaker surgery के थोड़े से ब्रीफ प्रोसीजर के बारे में बात करें तो यहाँ पे गाइस जो pacemaker surgery का जो टिपिकल टाइम होता है उसको करीब इम्प्लांट करने में लगते हैं एवरेज वन टू टू आवर्स, जिसमें गाइस यहाँ पे सेडेटिव्स को दिया जाता है ताकि उस पेशेंट को रिलैक्स किया जा सके। प्लस इसी के साथ ही यहाँ पे लोकल एनेस्थीसिया को यूज़ किया जाता है ताकि यहाँ पे जो इंसीजन की जो साइट है या फिर बेसिकली जहाँ पे जो कट होने की जो साइट है उसको यहाँ पे नम किया जा सके। और इसी के साथ ही गाइस हमारी जो बॉडी है वो फुल्ली अनकॉन्शियस नहीं होती है इस सर्जरी के दौरान और आप जागे रहते हैं ड्यूरिंग दिस सर्जरी, बस आपको थोड़ी सी वीकनेस होगी because of the sedative and local anaesthetic drugs. अब यहाँ पे गाइस जो सर्जन है वो एक स्मॉल इंसीजन या फिर कट को लगाएगा हमारे शोल्डर के पास, जिसमें गाइस एक स्मॉल वायर को डाला जाता है थ्रू द कट और इसको पहुंचाया जाता है एक मेजर वेन के पास जो कि प्रेजेंट होती है नियर द कॉलर बोन। फिर गाइस यहाँ पे जो स्मॉल वायर है जब वो पहुंच चुकी होती है उस मेजर वेन के पास जो कि प्रेजेंट है नियर द कॉलर बोन, फिर यहाँ से उस वायर को लीड कराया जाता है टू दी हार्ट, जिसमें गाइस एक एक्सरे मशीन भी यूज हो सकती है ताकि यहाँ पे सर्जन्स को हेल्प मिले उस स्मॉल वायर को गाइड करने में, ताकि वो प्रॉपरली हार्ट के पास पहुंच जाए, जिससे कि इस प्रोसेस में हेल्प मिलती है सर्जन को। तो यहाँ पे गाइस ये मैंने आपको pacemaker surgery को बहुत ही ज्यादा ब्रीफ और लेमन्स लैंग्वेज में एक्सप्लेन किया है ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया लग पाए इस सर्जरी के बारे में। हालांकि गाइस इसमें बहुत सारे एडिशनल कॉम्प्लेक्स स्टेप्स भी इन्वॉल्व होते हैं जिनको परफॉर्म करने की जरूरत पड़ती है ड्यूरिंग द सर्जरी। अब गाइस अगर हम pacemaker के टाइप्स के बारे में बात करें तो गाइस बेसिकली इसके थ्री टाइप्स होते हैं और इसी में से डिसाइड किया जाता है कि उस पर्टिकुलर पेशेंट को कौन से टाइप का pacemaker लगाना चाहिए। तो ये गाइस कंप्लीटली डिपेंड करता है कि उस पर्टिकुलर पेशेंट में किस टाइप के सिम्टम्स और किस स्पेसिफिक हार्ट कंडीशन को ऑब्जर्व किया गया है। और यहाँ पे जब उस पेशेंट का प्रॉपरली डायग्नोस्टिक एवेल्युएशन हो चुका होता है तब यहाँ पे डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं उस pacemaker के टाइप का जो कि उस पेशेंट को लगना चाहिए। तो गाइस यहाँ पे ये pacemaker के थ्री टाइप्स हैं, single chamber pacemaker, dual chamber pacemaker और थर्ड वन है बाईवेंट्रिकुलर pacemaker. तो यहाँ पे गाइस अगर हम बात करें सिंगल चैम्बर pacemaker के बारे में तो गाइस सबसे पहली बात यह है कि इसको मोस्ट कॉमनली यूज किया जाता है और इसमें गाइस इसका बेसिक मतलब ये होता है कि इसमें केवल एक ही स्मॉल वायर को कनेक्ट कराया जाता है from pulse generator to one of the chambers of heart, जिसमें ये कनेक्टेड होता है टू द राइट वेंट्रिकल और ये हार्ट बीट के पेस को कंट्रोल रखता है। फिर इसके बाद गाइस अगर हम बात करें dual chamber pacemaker के बारे में तो इसमें गाइस डुअल का मतलब होता है टू, जिसमें guys two small wires connected होती हैं पल्स जनरेटर से और ये कनेक्टेड होती है हमारे right side of the heart के चैम्बर से, जो कि है राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल, जिसमें गाइस ये dual chamber pacemaker help करता है दोनों चैम्बर्स को एक साथ वर्क करने में, ताकि यहाँ पे जो हार्ट मसल का जो प्रॉपर कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन है उसको अच्छे से कंट्रोल किया जा सके और यहाँ पे जो हार्ट की रिदम है वो भी प्रॉपरली मेंटेन रहे। फिर इसके बाद गाइस थर्ड टाइप है बाइवेंट्रिकुलर pacemaker, जिसको गाइस कार्डियक रीसिंक्रोनाइजेशन थेरेपी भी कहा जाता है, जिसमें गाइस यहाँ पे क्या होगा कि थ्री वायर्स को यहाँ पे कनेक्ट किया जाता है पल्स जनरेटर से, जिसमें ये वायर्स कनेक्टेड होती हैं right atrium and both the ventricle से। Basically three chambers of the heart से ये वायर्स कनेक्टेड रहती हैं। तो यहाँ पे गाइस इसको तब इम्प्लांट करने की जरूरत पड़ती है जब यहाँ पे जो arrhythmia कॉज हुआ है वो हुआ है बाय एडवांस हार्ट फेलियर। और क्योंकि यहाँ पे ऐसा देखा गया है कि जिन भी लोगों को हार्ट फेलियर हुआ है उनमें both left and right ventricles जो हैं वो एक साथ ब्लड को पंप नहीं कर पाते, इसलिए यहाँ पे जो डॉक्टर्स हैं वो इस बाइवेंट्रिकुलर pacemaker को प्रोग्राम करते हैं ताकि यहाँ पे वेंट्रिकल्स का जो कॉन्ट्रैक्शन है उसको प्रॉपर कोऑर्डिनेशन में रखा जा सके, जिससे कि गाइस बोथ वेंट्रिकल्स जो हैं वो एक साथ ब्लड को पंप कर पाएंगे। अब गाइस अगर हम pacemaker surgery के कॉस्ट के बारे में बात करें इन इंडिया, तो ये गाइस वेरी करता है between one lakh to nine lakh rupees because ये डिपेंड करता है कि उस पर्टिकुलर पेशेंट को किस टाइप का pacemaker लगा है, किस क्वालिटी का pacemaker लगा है। प्लस इसी के साथ ही गाइस जो सर्जरी के जो चार्जेस होते हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा वेरी करते हैं इन हॉस्पिटल्स। लेकिन कॉमनली गाइस जो एक pacemaker की सर्जरी है वो रेंज करती है between two to three lakh rupees. तो गाइस फिलहाल के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को Subscribe कीजिए। Thanks for watching.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.